हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जो राजस्थान की स्कॉलरशिप की बात करी जाए तो दोस्तों आपको पता होगा जो रेड फ्लैग वाली समस्या सबसे ज़्यादा स्टूडेंटों के साथ में आ रही है। तो दोस्तों अब रेड फ्लैग में एक और नई चीज़ देखने को यहाँ से मिली है, जो भी स्टूडेंटों को रेड फ्लैग आ रहा है उनके लिए। अब इसमें क्या दिया है कि विभाग ने अब तक तो डायरेक्टली रेड फ्लैग वाला ऑप्शन दे दिया था हर किसी के लिए, उसमें ना तो ये रीज़न बताया था कि क्यों रेड फ्लैग दिया है, किस स्टूडेंट को विभाग में आना है किसको नहीं आना। लेकिन अब दोस्तों विभाग ने क्लियर किया है स्टूडेंटों के लिए कि किसकी क्या गलती है और किसे विभाग में आना है और किसका ऑटोमेटिक वेरीफाई यहाँ से वापस हो जाएगा। तो ये चीज़ मैं आपको आज इसमें अपडेट में बता दूंगा जो रेड फ्लैग वाली समस्या आ रही है स्टूडेंटों के साथ में। तो ये कंप्लीट वीडियो में आप देख लेना। और दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करो, आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं दोस्तों, बहुत कम सब्सक्राइब है आपके, वीडियो इतना देखते हो आप और सब्सक्राइब बहुत कम है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो दोस्तों यहाँ से मैं अब आपके लिए एक बार दिखा देता हूँ, कंप्लीट डिटेल आपको कम इसमें बताऊँगा। दोस्तों अब यहाँ से आप इसमें देखिए तीस छः दो हज़ार तेईस को यहाँ से रेड फ्लैग का ऑप्शन आया है, application mark in red flag please contact district office. एक तो इस प्रकार से यहाँ पर रेड फ्लैग वाला ऑप्शन इसमें दिया है। दूसरा ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ कि दूसरा इस प्रकार आया है, रेड फ्लैग का ऑप्शन दे दिया है इसमें विभाग ने अप्रूव फॉर्म है, अप्रूव है कंप्लीट डीएलओ के द्वारा, फिर भी इसे वापस डीएलओ ने पेंडिंग किया है। क्यों किया है इसका कोई रीज़न नहीं है, इस क्योंकि इसमें रेड फ्लैग आया है। ये एक अपडेट ये भी था। इसके अलावा यहाँ से तीसरा इसी का रेड फ्लैग का ऑप्शन देखते हैं आप यहाँ से, तो अब यहाँ पर देखने को मिल रहा है दोस्तों रेड फ्लैग आया है दस सात दो हज़ार तेईस को। यहाँ पर पेमेंट सेक्शन हो गया, डीएलओ से अप्रूव हो गया, दोबारा से यहाँ से सेक्शन रीवर्टेड फॉर रीवेरिफिकेशन, ये इन्होंने दोबारा पेंडिंग का दिया है, यानी कि तुम्हारे दो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो दोबारा से रीवेरिफिकेशन होंगे। तो इस वेरिफिकेशन के लिए विभाग ने आपको डिस्ट्रिक्ट बुलाया है, तो आपको वहाँ पर जाना ही होगा रेड फ्लैग वाले ऑप्शन में, इसका कोई शॉर्ट तरीका नहीं है। दोस्तों अगर आप नहीं जाते हैं तो यहाँ पर किसी भी कंडीशन में आप इसके ज़िम्मेदार होंगे। अब यहाँ से आप एक रेड फ्लैग ये देख लीजिए, पेंडिंग है, अप्रूव हो गया, पेमेंट सेक्शन हो गया, इसके बाद में दोबारा पेंडिंग किया है। क्यों? पेमेंट जो सेक्शन है reverted for resection DLO S M L N O number दिया है, डेट दी है, यानी कि दोस्तों इस तारीख को इसको रीवेरिफिकेशन के लिए इसको भी यहाँ पर डाला है। ये जो समस्याएं दी गई हैं अभी ये देखने को मिल रही हैं, section reverified for reverification payment section होने के बाद में।
तो ये जो रीवेरीफाइड वाले ऑप्शन आ रहे हैं इसमें इसीलिए आ रहे हैं। तो इसमें अब करना यही है, आपको जो कंप्लीट डिटेल मैंने बताई है ये वाले, अब आपको देख लेना है। अगर आपके इस प्रकार का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो आपको डिस्ट्रिक्ट ऑफिस जाना होगा। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। तो कंप्लीट डिटेल यही थी, आपको बताइए। फिर भी आपको कोई भी कन्फ्यूजन है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।